कि आपके बच्चे मेडिसिन पिने में आपको परिसंद करते हैं मेरे बच्चे भी परिसंद करते हैं लेकिन हमको एक आसान ट्रीक पता चला है डॉक्टर के साथ बात करने की बाद और मेरे एक्स्प्रियंस के साथ वह मैं आपके शाथ अभी श्यार करने वाली हूं चलिए देखते हैं कैसे में दर्शिगा को मेडिसिन पिला रही हूं बेबी अभी अब मेडिसिन पियोगे हैं रोना नहीं है बेबी अभी मेडिसिन पिये हैं हां अब कितना मेडिसिन पिना है मुझे काउंट करके बताओगे वान टू थ्री फॉर वाँ अभी रोना नहीं है ठीके ओके बेबी रोना नहीं है पिलोगे ना पहले आपको मेडिसिन निकालना है मैं सबसे पहले एक मेडिसिन कैसे पिलाती हूं आपको दिखाती हूं यह मेडिसिन डॉक्टर बोले थे 2.5 ml थोड़ा ज्यादा हो गया है 2.5 ml पहले निकालना है हमें और मेडिसिन तो बच्चों के लिए कड़ू ही होता है जब बच्चों की तबेद खराप रहते तब ज्यादा कड़ू लगता है बच्चों को तो इसलिए आपको क्या करना है यह मेडिसिन के साथ थोड़ा सा हनी थोड़ा सा हनी मिक्स करना है हनी मिक्स करने के बाद बच्चों की सामने यह सब हो रहा है देख भी रही है और अभी वो खूद पकड़ भी ली है खूद सोके अभी पी लेगी बेबी ममा हनी डाल दी है आपके मेडिसिन में ओके अभी वो मिठा मिठा लगेगा ठीके आप पी लोगे गुड़ पकड़ो ममा के हाथ से बेबी पकड़ो अच्छा आप थोड़ा से पहले पानी पिऊगे ठीके पानी थोड़ा पी लो फिर मेडिसिन लो गुड़ एक बर में पीना हाँ हनी है ओके गुड़ गर्ल देखिए वो फिनीश कर दी है उससे मेडिसिन अभी वो एक मेडिसिन खा ली है लेकिन उसके अभी उसके मुँ के टेस्ट बदल जाएगा फिर वो दूसरे मेडिसिन खा सकती है अभी वो थोड़ा सा हनी भी खाएगी खाओ बेबी चलती हनी हाँ गुड़ अभी दो अभी मेडिसिन लो नेक्स्ट हम उठाओ मेडिसिन मामा के हाथ से लो गुड़ गुड़ वेरी गु इस लिए आप लोग ऐसे भी आपके बच्चों को मेडिसिन पिला सकते हैं बच्चों को कभी भी जबरदस्ति मेडिसिन नहीं पिलाना है वो उल्टी कर देते हैं उनके तबेट कभी भी ठीक नहीं होती है बहुत दिन लग जाती है इसलिए थोड़ा सा पैसेंस रखके एक म कि पिलाने के पहले थोड़ा सा घ्याप भी रखना है बच्चों का माइन डाइवर भी करना है फिर जाय के बच्चे आचे से मेडिसिन पीते हैं अगर आपको मेडिसीन पीलाने का ट्रिक पसंद आया तो आप लाइक शास्क्राइब सेयार जोरूर केजिए और ऐसे आपके बच्चों को भी देखिए मेडिसिन पीने के बाद ऐसे खूस देखिए जैसे यहां दर्शी का भी खूस है